नमस्कार दोस्तों दोस्तों जिसे दुनिया धिक्कारती है उसे bigg boss बुलाता है। जी हाँ, bigg boss चौदह जो शुरू होने वाला है, मतलब हो ही चुका है। अब ऐसा लगता है कि Rhea Chakraborty को भी उसमें मौका दिया जाएगा, क्योंकि मैं बता दूं आपको, जिसे दुनिया में कहीं भी काम नहीं मिलता, जो बेरोजगार है, उसे bigg boss में जाना पसंद है, उसे bigg boss बुलाता है। क्यों बुलाता है? अपने टीआरपी बढ़ाने के लिए। तो अब ऐसा ही हुआ कि बहुत हुआ सम्मान कि Rhea Chakraborty अब टीआरपी के वजह से टीआरपी को और बढ़ाने के लिए bigg boss में जाएगी, bigg boss बुलाने वाला है। हालांकि ये खबर सही है या गलत, इसके ऊपर थोड़ी सी डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी उड़ता उड़ता न्यूज़ यही है कि Rhea Chakraborty bigg boss में जाने वाली है, bigg boss बुला रहा है, क्योंकि अभी इस सीजन bigg boss चौदह बहुत ही मतलब एकदम टीआरपी एकदम लो है, कोई देखता नहीं है, कोई बिल्कुल भी जितने भी कंटेस्टेंट है उसे कोई भी देखना नहीं चाहता, या बहुत सारे लोगों को लोग जानते नहीं हैं। तो इस तरह के टीआरपी जो गिर चुका है उसे उठाने के लिए Rhea Chakraborty है, क्योंकि अभी का न्यूज़ एक ही है, Rhea Chakraborty. तो Rhea Chakraborty के जिस तरह मतलब कह सकते हैं कि आरोप लगे हुए हैं, ड्रग से रिलेटेड हो, sushant singh से रिलेटेड हो, सबसे रिलेटेड, तो उस आरोप के वजह से rhea की टीआरपी काफ़ी ज़्यादा हाई है। तो bigg boss सोचता है कि अगर Rhea Chakraborty को बुलाया जाएगा bigg boss में तो उनका टीआरपी आसमान पे चढ़ जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि अगर Rhea Chakraborty bigg boss में जाती है तो क्या-क्या टर्म्स एंड कंडीशंस होने चाहिए या क्या-क्या टर्म्स एंड कंडीशन है Rhea Chakraborty के ऊपर लगाए गए हैं एनसीबी की तरफ से, अदालत की तरफ से। तो ऐसा लगता है कि ये जो खबर है Rhea Chakraborty के bigg boss में जाने की, ये गलत साबित हो सकती है। क्योंकि मैं बता दूं सबसे पहली बात कि लगातार 10 दिन तक सेंटा क्रूज पुलिस, पुलिस स्टेशन में जा करके हाजिरी देनी प-, पड़ेगी, लगातार 10 दिन तक, यानी हर एक दिन उनको जा करके सेंटा क्रूज पुलिस स्टेशन में जाकर हाजिरी देनी पड़ेगी। अगर bigg boss में काम करती है तो ये होना पॉसिबल नहीं है। साथ ही एनसीबी ने उनका पासपोर्ट the-, जब्त कर लिया है, तो वो देश से बाहर नहीं जा सकती, और मुंबई से बाहर जाने के लिए खासी तौर पे पुलिस की सीबीआई की परमिशन लेनी पड़ेगी, तभी वो बाहर जा सकती है। तो दोस्तों बड़ी कठिन है, लेकिन असंभव कुछ भी नहीं है। तो इसलिए bigg boss में जो Rhea Chakraborty को जाना टीआरपी के लिए, ये पॉसिबल हो भी सकता है। तो देखते हैं क्या होता है, क्योंकि bigg boss एकदम पूरा गिर चुका है अब। अब जिस तरह से वहाँ पे कंटेस्टेंट लोग से टास्क कराए जा रहे हैं, ये एकदम बिल्कुल मतलब कह सकते हैं कि अश्लील की मतलब चरम सीमा पर है। तो इसलिए bigg boss को अभी कोई देखता भी नहीं है उतना, कोई जानता भी नहीं है। तो इस वजह से bigg boss ने सोचा, bigg boss के जो कह सकते हैं कि आयोजित करता है, उन्होंने सोचा कि अगर Rhea Chakraborty को बुलाया जाएगा तो खासी उनका bigg boss पे चलेगा, अच्छा चलेगा। तो दोस्तों यही थी खबर। तो आपका क्या राय है, क्या विचार है, जरूर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। साथ ही बताना कि bigg boss देखना क्या सही है, ये भी जरूर बताना मुझे कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो LIKE जरूर कर देना, SHARE कर देना। साथ ही आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE जरूर कर देना, बेल की घंटी जरूर बजाना, ताकि आपको इस तरह का न्यूज़ सबसे पहले हमारे चैनल से मिल सके। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।